नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Competition Community में और संग्राम सीरीज के तहत आज फिर से हम आप सभी के समक्ष लेकर आ चुके हैं CG Geography का यह सेक्शन। जैसे पिछले कुछ दिनों से, कुछ महीनों से आप सभी ने देखा होगा कि संग्राम सीरीज जो कि विशेष रूप से डेडिकेटेड है मुख्य परीक्षा के लिए, आप सभी के लिए विभिन्न प्रकार के कंटेंट यहां पर हमारे सभी फैकल्टी मेंबर्स लेकर आ रहे हैं। जितने भी बच्चे इस बार Mains देने वाले हैं वो जरूर इन वीडियोस को देखें। इसके पहले भी जितने भी वीडियो लेक्चर्स हमारे चैनल्स पर अपलोड किए गए हैं तो उसको जाके आप जरूर देखिएगा। यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्तों को बताएं कि यस, आपके लिए कंटेंट यहां पर बिल्कुल फ्री, एब्सोल्युटली फ्री यहां पर आपको दिया जा रहा है। आइए chhattisgarh ज्योग्राफी के इस तीसरे अध्याय की ओर चलते हैं और तीसरा जो अध्याय ये आपका संबंधित है पर्वतों से। क्वेश्चन यहां पर दिया गया है, आपको बताना है केशकाल घाटी का वर्णन करें। यहां पर यदि हम देखते हैं फिजिकल डिवीजन के अंतर्गत पर्वत पठारों से क्वेश्चन ठीक ठाक यहां पर आपको पूछे गए हैं। बड़े प्रश्नों में जैसे कि मैंने बताया था कि बैलाडीला का जो क्वेश्चन आपको पूछा गया था उसमें एक पोर्शन जो था यानी कि पंद्रह नंबर में आपका हाफ पोर्शन सात से आठ नंबर जो था वो कंप्लीटली फिजिकल ज्योग्राफी वाला सेक्शन था, यानी कि भौतिक विशेषताओं से संबंधित था। बाकी जो आ, सात से आठ जो नंबर है वो उसके अंतरराष्ट्रीय महत्व यानी कि इकोनॉमिकल वैल्यूज उसकी वहां पर बतानी थी, तो वो मिक्स रूप से आपको दिया गया था, यानी कि खनिज को भी बताइए आप, उसके इंपॉर्टेंस बताइए, रोडवेज को बताइए, ट्रांसपोर्टेशन को बताइए, कहां हम लेके जाते हैं उसको बताइए, तो वो बाकी चीजें वहां पर कवर हो जा रही थी। क्वेश्चन जो है वो मिक्स रूप में इस प्रकार से आपको दिए जा सकते हैं। हमने दो तीन और ऐसे क्वेश्चंस देखे, जैसे हमने मैकाल की हम यहाँ पर बात करेंगे तो मैकाल को वो लगातार दो वर्ष पूछा है, अलग अलग रूप में पूछा है और दोनों बार चार नंबर में आपको पूछा है, हो सकता है टू में भी आपको पूछ सकता है। सो, अगर आप यहां पर देखेंगे तो क्वेश्चंस जो आपको पूछे जा रहे हैं, देखिए गिन के आपको ज्यादा माउंटेन्स करने नहीं है, पंद्रह बीस जो मेन माउंटेन है छत्तीसगढ़ में जो आपके अलग अलग हिस्सों में आपको देखने को मिलेंगे, आप केवल उनको करके जाना है। यदि हम Mains की यहां पर हम बात करें, प्री लेवल में तो ऐसा ही, चूंकि वहां पे एक छोटा क्वेश्चन आपको रहता है, पूछ दिया भाई कि फलाना पहाड़ कहां पर है या फलानी चोटी कहां पर है, तो आपको तो मल्टीपल फैक्ट्स याद रखने पड़ते हैं। मतलब आपको एटलीस्ट फिफ्टी टू सेवेंटी वहां पर माउंटेन प्लस पिक्स की जो पूरी कहानियां होंगी या पूरे उनके शिखर होंगे या पार्ट रीजन में आप चलिए, वहां पर बहुत सारी चीजें आपको वहां पे याद रखनी पड़ती हैं। ठीक, अब जैसे अगर मैं बस्तर की मैं बात करता हूं तो जनरली जिसे हम विंता घाटी के वहां पर हम बात करते हैं तो ऐसा बहुत कम आपको देखने को मिलेगा कि वहां से आपको क्वेश्चंस आपको जनरली रेज करे जाए या फिर पूछे जाए। जो बड़े आपके पहाड़ होते हैं, बड़े आपके कॉमन हिल्स वगैरह जो रहते हैं, वहां से आपको क्वेश्चन जैसे शिशुपाल वगैरह आपको पूछ सकता है, भात्रीगढ़ वाला रीजन आपको पूछ सकता है। जब हम गरियाबंद वाले रीजन की हम बात करेंगे, हमको निचले हिस्से मोहला मानपुर वाले रीजन से आपको पूछ सकता है, जहां से पहले हम शिवनाथ का उद्गम पढ़ा करते थे, है ना। खैर अभी तो हम गढ़चिरौली में पढ़ते, जब पानाबरस वाला जो रीजन हो पूछ, मतलब जो कॉमन चीज है वहां से क्वेश्चन आपके बनेंगे, जो बहुत ज्यादा आपको जनरली बहुत सारी जगहों पर, पर्वतों में, पहाड़ों में, नदियों में, खनिजों में, चट्टानों में जो जनरली देखने को सुनने को मिलते हैं, जो थोड़े से यूनिक होंगे उसके चांसेस थोड़े आपके कम हो जाएंगे।
अब एक और जो सेक्शन है मैं कोशिश करूंगा इसके बाद जो मैं कराऊंगा उसमें रिलीजियस वैल्यूज क्या होंगी, लाइक जैसे डोंगरगढ़ से एक क्वेश्चन आता है तो उसको हम कैसे वहां पर बनाएंगे, उसके रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू को बनाते हुए, आ, साथ ही साथ उसके आ, आ, सिर्फ एक धर्म नहीं बल्कि बाकी धर्मों को भी वहां पर साथ में लेते हुए, उसके इकोनॉमिकल वैल्यू को देखते हुए किस रूट पर है, वो सारी चीजें एक क्वेश्चन या एक वीडियो हम उसमें बना देंगे। फिलहाल हम यहाँ पर जो बात कर रहे हैं वो केशकाल घाटी की यहाँ पर हम बात कर रहे हैं। अब सवाल यह है कि ये दो और चार नंबर में आएगा तो, तो कोई भी लिख लेगा, इतना तो है कि जब केशकाल घाटी के बारे में पढ़ते हो कौन से जिले में है, कहां पर है, क्या है एंड ऑल एवरीथिंग, आप सब चीज वहां पे जान लेते हो। दो और चार नंबर के जब आएगा तो प्री लेवल का जो कंटेंट होता है सेम वहां पर आप डिलीवर कर सकते हैं। सवाल यह है कि सर यदि मेरे पास आठ का या पंद्रह नंबर का आया, बड़ा क्वेश्चन आया, तब हम कैसे करेंगे? देखिए यहां पर हम मल्टीपल बहुत सारे पहाड़ों को ना पढ़ा करके एक ही पहाड़ को या एक ही रीजन को मल्टीपल वे में आपको बता रहे हैं, ताकि इसी पर आधारित आप बाकी चीजों को भी रेडी कर सको, राइट। तो आपके पास क्या-क्या चीजें होनी चाहिए, क्या-क्या पॉइंट्स होने चाहिए, आइए उस पर हम डिस्कस करते हैं, आइए उस पर हम चर्चा कर लेते हैं। मतलब क्या-क्या वो चीज है जो आपको होनी चाहिए, यानी कि आपके उसमें आंसर में ये चीजें मिलनी चाहिए, है ना। आइए उस पर हम लोग थोड़ा सा चर्चा करते हैं, उस पर डिस्कस करते हैं। शुरुआत कैसी होगी, क्या होगी। फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले तो आपको बता देना है इसका लोकेशन यानी कि स्थिति इसकी कहां पर है, ठीक है, कहां पर ये आपका इसका विस्तार या स्थिति है वो आपको यहां पर बताना है। जिले की बात हम यहां पर नहीं करें, जिले तो हम बाद में आ जाएंगे, ठीक है। जिला जो है तो उसको हम बाद में या पहले भी लिख लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो किस जिले के अंतर्गत आएगा, चलिए जिले पहले स्टार्ट कर लीजिए, कोंडा गांव के अंतर्गत आ जाएगा। जिला कौन सा हो जाएगा आपका, कोंडा गांव। ये जो मैं स्थिति की मैं बात कर रहा हूं ना, ये छत्तीसगढ़ के संदर्भ में आपको बताना है, क्योंकि CG Geography का सेक्शन है, CG Geography के क्वेश्चन में आएगा तो आपको छत्तीसगढ़ के संदर्भ में बताना है। तो चाहे तो आप मैपिंग कर ले, देखिए मैपिंग यहां पर आप दो प्रकार से कर सकते हैं, एक फुल मैपिंग कर सकते हैं, उसमें जब फुल मैपिंग करेंगे तो उसके आसपास की अन्य चीजों को आप वहां पर बताएंगे, बड़ा प्रश्न है तब। छोटा प्रश्न होगा तो सिंपल मैपिंग करनी होगी, जैसे मैं यहां पर आपको बता देता हूं, छोटा क्वेश्चन है तो कुछ नहीं करे, आप हाफ पोर्शन भी बना सकते हैं। कोशिश करें कि चुपचाप आप ऐसा छत्तीसगढ़ का मैप बना लीजिए, ये ऐसा एकदम रफ मैप बनाना है, और यहां पर आपको बता देना है कि ये है हमारा केशकाल घाटी, बस इतना सा करना है। ये अगर दो और चार नंबर का क्वेश्चन आता है, बड़ा क्वेश्चन आता है तो आप चाहे तो छत्तीसगढ़ का फुल मैप बनाए या हाफ मैप भी बना लीजिए, आपके ऊपर है वो। जनरली ऐसे सिचुएशंस पे हम जो है वो ओके। अब यहां पर आपने बता दिए इस प्रकार से, आप चाहे तो ऐसा मोड भी बना ले और आप बता दें कि भाई ये जो है ये आपका नेशनल हाईवे कौन सा हो जाएगा, आपका नेशनल हाईवे आपका थर्टी है, एन एस थर्टी है, ठीक है। उसके बाद यहां पर आप बता दीजिए जिस स्थान की हम बात कर रहे हैं, जिक्र कर रहे हैं, वो हो जाएगा आपका केशकाल हो जाएगा। यहां पर आने वाले जो अन्य पर्यटन स्थल है, इसकी हम लोग चर्चा करेंगे आगे, उन पर्यटन स्थलों को भी आप यहां पर क्या कर सकते हैं, बता सकते हैं। जैसे यहां पर आप लिख सकते हैं उदाहरण के तौर पे इस मोड़ पे, चौथे पांचवें मोड़ पे यहां पर आपको मिलेगा तेलिन सती या तेलिन माता का मंदिर, जब यहां पर हम बाहर आएंगे, मोड़ से बाहर आ जाएंगे, तो आपको यहां पर क्या मिलेगा, टाटा मारी। या पहले से आप मैप में बना के रख देना। साथ ही यहाँ पर जो स्थान है, जो मोड़ के जस्ट टॉप में जो आपको देखने को मिलता है, इसको हम लोग जानते हैं पंचवटी कहते हैं, ठीक है। यानी कि पंचवटी में ही आप ऊपर चलेंगे तो जो व्यू मिलता है उस व्यू को हम टाटा मारी के रूप में जानते हैं। तो पंचवटी जगह का नाम है और जो व्यू आपको खूबसूरत दृश्य जो देखने को मिलता है, जैसे दृश्य यहाँ पर आप दिखा दें, ये जो दृश्य आपको जो नजर आ रहा है ये, ये आपका टाटा मारी का एक दृश्य है। यहाँ पर लोग ट्रैकिंग वगैरह भी करते हैं और जाके वहां पे स्टे भी करते हैं, ठीक है। चलिए, तो ये बेसिक चीज, ये बड़े क्वेश्चन के लिए, this is for big question, जो लॉन्ग आंसर होगा उसके लिए, और ये आपके शॉर्ट आंसर के लिए। तो ये चीज आप जरूर याद रखना कि सर ये जो है आपके लॉन्ग आंसर के लिए हो जाना है, ये लॉन्ग आंसर में हो जाना है, और ये जो है आपके शॉर्ट आंसर के लिए होगा, क्योंकि शॉर्ट आंसर में आपको इतनी सारी डिटेलिंग नहीं देनी, भले आप आंसर के रूप में लिख लो बट इतना सारे डिटेलिंग देने की जरूरत नहीं होगी, स्पेस भी आपके पास वहां पर कंपेरेटिवली कम होता है, ठीक है। अभी तो फिलहाल स्थिति को बताने तो छत्तीसगढ़ के आपको दो चीजों को विशेष रूप से ध्यान देना है कि जब हम किसी स्पेस के बारे में बात कर लेते हैं, जब हम किसी स्थान के बारे में बात करते हैं, जब हम किसी पर्वत, पहाड़, नदी, झरने, जंगल एंड ऑल इसकी हम बात करते हैं, तो छत्तीसगढ़ को पहले आप देखिए कि वो कितने डिवीजन में, कितने भौगोलिक उसका वितरण किया गया है। तो हम सभी को पता है कि छत्तीसगढ़ का जो फिजिकल डिवीजन है, भौगोलिक इसका जो वितरण है, वो चार भागों में करते हैं, जिनमें से यह दंडकारण्य के अंतर्गत आता है। किसके अंतर्गत? दंडकारण्य के अंतर्गत आता है। तो सबसे पहले आप चाहे तो इस प्रकार से देखिए, बड़ा क्वेश्चन है तो आपको सेंटेंस जो है, मैंने नंबर आप यहां पर पॉइंट्स बता दिए वन टू थ्री फोर फाइव, ऐसे नंबर आप आपको आठ से दस पॉइंट मिलेंगे एंड मोर देन इनफ होंगे। अगर आप एक एक को दो दो लाइन में भी लिखते हैं और दस लाइन लिखते हैं या दस पॉइंट लिखते हैं तो twenty lines more than enough होता है आपके इस पंद्रह नंबर के प्रश्न के लिए। आराम से उसमें आप पंद्रह में से तेरह से चौदह नंबर गेन कर सकते हैं, सारी चीजें अगर आपने सही से और सीक्वेंस से आपने लिखी है। तो शुरुआत कुछ इस तरह से कर सकते हैं कि केशकाल घाटी छत्तीसगढ़ के दक्षिण हिस्से में दंडकारण्य या दंडकारण्य भूभाग के अंतर्गत आता है। अब दंडकारण्य में अगर आप बताएंगे तो दंडकारण्य का यह पूर्व उत्तरी हिस्सा हो जाएगा, क्योंकि इतने हिस्से को हम क्या बोल देते हैं, दंडकारण्य कहते हैं। ये छत्तीसगढ़ का ये वाला हिस्सा जो नजर आ रहा है, इतने को हम पूरे को दंडकारण्य कहते हैं। तो ये दंडकारण्य का क्या हिस्सा हो जाएगा, ये उत्तरी हिस्सा है या ऊपरी भाग आप बता सकते हैं, दंडकारण्य का उत्तरी, क्योंकि एक्चुअली यहीं से ही आपके दंडकारण्य की शुरुआत होती है, क्योंकि उसके ऊपर वाला जो रीजन है, ये यूं कहें जैसे हम दंडकारण्य से या फिर हम जो केशकाल घाटी से जब हम ऊपर जाएंगे, ऊपर इन द सेंस पीछे की ओर जाएंगे, या यूं कहें हम उत्तर दिशा की ओर जाएंगे, तो उत्तर दिशा में वापस आपको कांकेर मिलेगा, और जब नीचे जब आ जाते हैं तो हमको यहाँ पर कोंडागांव मिलता है, राइट। तो कांकेर कोंडागांव जो रीजन है वो कांकेर एक्चुअली अगर मैं बात करूं तो Kanker is the upper most, यानी कि ऊपरी हिस्सा हो जाता है। फिर उसके नीचे जाओगे तो आपको महानदी बेसिन मिलेगा। तो स्थिति में आपने यहां पर बता दी कि दंडकारण्य में और दंडकारण्य का यह उत्तरी हिस्सा जो है वो निर्धारित करता है, डिसाइड करता है। साथ ही साथ आपको यह भी बता देना है कि यह दंडकारण्य और किसके बीच? महानदी बेसिन। ये दो चीज आपने यहीं पे स्टार्टिंग में बतानी है इसको, ठीक है ना। जिला चलिए बता दीजिए, दंडकारण्य और महानदी बेसिन के बीच विभाजक का कार्य करता है, या फिर इसको एक प्रकार से यह भी कह सकते हैं, जो अपवाह तंत्र वाला पॉइंट है आप उसमें लिख सकते हैं, दोनों का मतलब एक ही होगा, कोई दिक्कत नहीं है। आप यह कह दें कि यह जो क्षेत्र है वो महानदी, महानदी और दूसरा हो जाएगा यहां पर गोदावरी, या इसको इंद्रावती लिख लीजिए, क्योंकि अल्टीमेटली हम गोदावरी ही पढ़ते हैं, बट बेसिकली पूरी की पूरी उधर की जो नदियां रहती है वो इंद्रावती से लेते हुए वो गोदावरी तक जाती है। तो आप इसको इंद्रावती और इंद्रावती गोदावरी भी लिख लीजिए, कोई दिक्कत नहीं। तो महानदी अपवाह तंत्र और इंद्रावती अपवाह जो तंत्र होता है, इन दोनों के बीच, ब्रैकेट में आप गोदावरी डाल लीजिएगा, इन दोनों के बीच यह जो है जल विभाजक का यानी कि वाटर डिवाइडर का कार्य करता है। ये बेसिक चीजें आपने इतने में बतानी है। इस सीक्वेंस में कोई सा भी आप आगे पीछे लिख सकते हैं, ऐसा कोई रूल नहीं है कि सर इसको पहले या इसको पहले उसको पहले, किसी न किसी एक को तो पहले लिखना था, इसलिए हमने यहां पर इसको लिखा है। आप इन तीनों में, मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप यहां से शुरू कर रहे हैं फिर इधर डाल रहे हैं, नहीं, आप इन तीनों में किसी को भी पहले लिख सकते हैं, ठीक है। कोशिश यही करें कि ये वाला जो आपका पैटर्न है ये सबसे अच्छा पैटर्न है। आप पहले बता दें कि छत्तीसगढ़ के संदर्भ में वो कहां पर है और किन नदियों के बीच जल विभाजक का यानी कि वाटर डिवाइडर का कार्य करता है। फिर आप बता दीजिएगा कि यह जो क्षेत्र है, है ना, ये आपका किस जिले के अंतर्गत आता है। फिर आप यहां से स्टार्ट करना कि इसी को बस्तर का प्रवेश द्वार कहा जाता है। अब यहीं से आप बताइएगा इसे एंट्री गेट ऑफ बस्तर कहा जाता है। क्या बोलेंगे हम? बस्तर का प्रवेश द्वार। ये चीज मतलब इतने सारे जो पॉइंट्स आपने लिख रखे हैं, इस पॉइंट्स को कहीं पर भी आप वाइस वर्सा मैच कर लीजिए या ऊपर नीचे कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं होगी। इसके बाद हम चलते हैं मिनरल्स एंड रॉक ग्रुप, यानी कि यहां पर चट्टाने और खनिज कौन-कौन सी आपको जनरली देखने को मिलेंगे, ठीक है ना। कौन-कौन सी चट्टाने हैं, ये आपका अपवाह हो जाएगा, चट्टाने और खनिज, ठीक। आप चाहे तो इसमें सॉइल वाला भी डाल सकते हैं, चूंकि जनरली पर्वत पठारों में सॉइल का उतना इंपॉर्टेंस नहीं रहता। मतलब पर्वत और पठारों को जब जिक्र किया जाता है ना, तो वहां पर मिट्टी जैसी चीजों को हम बहुत कम हम लेकर चलते हैं। आप चाहें तो बिल्कुल लिख सकते हैं, ऐसा कोई मना ही नहीं है। और मैंने पहले ही कहा कि जब आपका ज्योग्राफिकल चीजें किसी के बारे में पूछी जाती हैं तो आप number of things, multiple things आप बता सकते हैं। उस क्षेत्र का नदी, झरना, जलवायु कैसा है, पठार, पर्वत, ठीक है, वर्षा के बारे में भी आप यहां पर डेफिनेटली बता सकते हैं। हालांकि ये सब पॉइंट मैंने ऐड नहीं करा है, ये एक्स्ट्रा एड ऑन्स है, ये मैंने ऐड नहीं करा है, ना मैंने मिट्टी यहां पर ऐड करी है, ना मैंने यहां पर जलवायु ऐड करा है, ना मैंने यहां पर कोई ऊर्जा ऐड करा है, ना ही उद्योग। ये सब देखिए जहां पर होगा आप डेफिनेटली वहां पे चीजों को ऐड ऑन कर सकते हैं, ठीक। आइए, सो यहां पर हम देख लेते हैं चट्टानों और खनिजों के बारे में। तो बेसिकली यहां पर जो ये रीजन है, यहां पर आर्कियन चट्टाने आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है, क्योंकि ये वाला जो रीजन होता है आपका बस्तर वाला जो रीजन होता है, मोस्ट ऑफ द क्षेत्र में वैसे भी हम पढ़ते हैं छत्तीसगढ़ में मोर देन 50% आपको आर्कियन ग्रुप्स आपको वहां पर देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर आर्कियन चट्टाने मिलेंगी और साथ ही साथ खनिजों में अभी हाल ही में वहां पर जो खोज करा गया है वो खनिज जो हो जाएगा आपका बॉक्साइट की, वहां पर आपको बॉक्साइट, ठीक है, उस क्षेत्र में बॉक्साइट खनिज आपको देखने को मिलेगा। क्योंकि ऐसा नहीं कि वहां से खनन किया जा रहा है, लेकिन यस थोड़ी बहुत मात्रा में वहां पर हमको देखने को मिला है। उसके बाद हम कृषि वाला पार्ट में भी वहां पर हम चले जाएंगे तो और देख लेंगे कि क्या क्या चीजें यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बेसिक क्वेश्चन तो आपको पूछा गया है केशकाल घाटी, यानी कि केशकाल घाटी के बारे में आपने चीजें यहाँ पर बतानी है, ठीक है। तो ये दो चीजें आपने यहाँ पर बता दी। फिर यहाँ पर हम चलते, अच्छा जब आपके क्वेश्चन छोटे होंगे तो इस पॉइंट को आप स्किप कर सकते हैं। स्किप इसलिए कर रहे हैं क्योंकि चार नंबर में आप खनिज और चट्टान बताने के बजाय इधर की जो चीजें बताएंगे ना वो ज्यादा आपके लिए बेटर होगा, ठीक है। तो आपने इतनी सारी चीजें वैसे भी चार नंबर में यहां तक आपके लिए कंटेंट इतने में लगभग आपका रेडी हो जाता है। नाउ इस घाटी के बारे में और कुछ यदि आपने बताना है तो आपने सिंपल बता दिया कि यह जो घाटी है इसमें टोटल टर्निंग्स कितने हैं, तो आप बता देना कि भैया यहां पर बारह मोड़ होते हैं, ठीक है। और ये कहां से कहां जाने के लिए हमको रास्ता देता है, ये कांकेर से, कांकेर से, ठीक है, कोंडागांव। बेसिक तो इन्हीं दोनों को क्या करता है, ये जोड़ता है। बट चाहे तो फिर से जैसे कि यहाँ पर हाईवेज के नेशनल हाईवे से, नेशनल हाईवे को आप वहीं पर भी आप बता सकते हैं। कांकेर से कोंडागांव तो अलग से लिखने की आवश्यकता नहीं है, ये कौन से नेशनल हाईवे पे, तो बताना कि कांकेर से कोंडागांव और ये नेशनल हाईवे थर्टी पर है। इसका मतलब ये हो गया सर कि रायपुर से जगदलपुर मार्ग पर स्थित है जो कांकेर से कोंडागांव को जोड़ता है, और यह राष्ट्रीय राजमार्ग क्रमांक तीस यानी कि नेशनल हाईवे थर्टी पर स्थित है। बस्तर का प्रवेश द्वार कहते हैं उसको, ऑलरेडी हमने यहां पर बता दिया है। और इस घाटी में टोटल कितने मोड़, कितने टर्निंग्स आपको देखने को मिलेंगे, टोटल बारह मोड़ यानी कि ट्वेल्व टर्निंग्स आपको यहां पर देखने को मिलेंगे, ठीक है। साथ ही साथ यहां पर आपके टूरिस्ट या रिलीजियस जो प्लेस मैंने यहां पर लिख रखा है इसको भी आप यहां पर बता सकते हैं। इसी पे ही आपको तेलिन सती माता का, तेलिन सती माता का मंदिर आपको देखने को मिलेगा, जहां पर तेलिन महोत्सव का भी आयोजन किया जाता है। यानी कि आने वाले जितने भी यहाँ पर जो टूरिस्ट लोग हैं या उस रास्ते से गुजरने वाले लोग हैं, यहाँ पर रुक के जरूर इनका दर्शन करते हैं, ठीक है। इसके बाद जैसे ही आपका ये मोड़ खत्म होता है, जैसे ही मोड़ आपका समाप्त होता है, तो मोड़ समाप्त होने के बाद अब देखिए जब हम यहाँ पर बात कर रहे हैं तो बहुत सारे बच्चों को कंफ्यूजन इस प्रकार से भी हो सकता है कि सर जब हम यहाँ पर आते हैं तो आप किधर को एंट्रेंस मार रहे हैं। तो जनरली हम कांकेर से कोंडागांव हमने जब लिखी दिया है, यानी कि कांकेर की तरफ से जब हम जाएंगे, ठीक है, यहां से रायपुर की तरफ से जब हम जाएंगे तो जो पहला मोड़ पड़ेगा वो नीचे से पड़ेगा, ठीक।
और जब ऊपर हम जाएंगे, सबसे ऊपर हम चले गए, वहां पर हमारा एक घाट जो है वो खत्म हो जाएगा। जब हम इधर से जा रहे हैं, बस्तर साइड से आएंगे, जगदलपुर से आएंगे, तो वो आपको पहला पड़ेगा। तो जहां पर मोड़ समाप्त होता है वहां पर आपको क्या बताया, यहां पर पंचवटी नामक एक पंचवटी, जनरली क्या होता है कि जब लोग मोड़ पे चढ़ रहे होते हैं तो बहुत सारे लोगों को पहाड़ का दृश्य देखना होता है और खूबसूरती का थोड़ा आनंद लेना होता है, और जो वहां पर थोड़ा बहुत अपना लंच वगैरह या कुछ खाने पीने का जो काम करते हैं, तो पंचवटी एक ऐसा आ, सरकार द्वारा यहाँ पर बनाया गया है एक रेस्ट हाउस के रूप में, बहुत सुंदर जगह होता है। और वहीं पर थोड़ा सा जब ऊपर चलेंगे, मतलब पंचवटी में अंदर घुसने के बाद, तो टाटा मारी करके एक व्यू पॉइंट होता है ना। तो पंचवटी जो है ये एक स्थल हो जाएगा जिसको रामायण काल से भी जोड़ा जाता है। और फिर यहीं पर आपको क्या मिलेगा, टाटा मारी, इसी में आपको लिखना है एक व्यू पॉइंट है। व्यू पॉइंट यानी कि जहां से हम देख सकते हैं, विहंगम दृश्य दिखता है, किसका, उस पूरे घाटी का। यानी कि इस क्षेत्र में आप आएंगे तो उस घाटी का पूरा दृश्य जो है आपको यहां पर नजर आता है। इस जगह का नाम टाटा मारी है, जहां पर हाल ही में ट्रैकिंग वगैरह और ट्रैकिंग प्लस कैंपिंग, कैंपिंग आपने सुना होगा, कैंप फायर वगैरह जो किया जाता है, तो कैंपिंग की भी व्यवस्था की गई है। कुछ प्राइवेट कंपनियां हैं, उन्होंने अपनी तरफ से यहां पर ऑफर किया था। मेरे कुछ फ्रेंड्स लोग हैं वहां पर गए हुए थे, तो बहुत अच्छा और शानदार जगह है ये, आप जाके इसको जरूर देखिएगा, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपने यहां पर लिख दी, ठीक, ओके। तो ये आपका टूरिस्ट के प्लेसेस के अंतर्गत भी आ गया, ये रिलीजियस के अंतर्गत जो पॉइंट हमने यहां पर दे रखा है, ये वाला पॉइंट, मतलब टोटल आप देखिए यहाँ पे चार पॉइंट इधर हो गए, चार और सॉरी दो यहां पे हो गए, दो तीन चार पांच छह और छह चार दस, तो टेन पॉइंट्स आपके मोर देन इनफ होते हैं यहां पर इस प्रकार से क्वेश्चन को बनाने के लिए। फिर हम चलते हैं यहां पर फॉरेस्ट यानी कि वन, तो वनों के भी यहां पर प्रधानता है, ये मोड़ हो जाएंगे आपके, ये आपके मोड़ हो जाएंगे, ये घाटी के बारे में हो जाएगा, ठीक है। तो वनों में भी यहाँ पर साल जो वन है आपको देखने को मिलेंगे, अच्छे खासे वन यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं। मतलब यहाँ पर आपको ठीक ठाक घने जंगल यानी कि सघन जंगल आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। चूंकि ये जो क्षेत्र है एक विशेष रूप से बस्तर वाला क्षेत्र है, मतलब यहां पर जनजातीय जनजातीय संस्कृति भी आपको यहां पर देखने को मिलेगी, है ना। तो आप यहां पर कह सकते हैं विशेष रूप से जो गोड़ बाहुल्य क्षेत्र है, ये गोड़ बाहुल्य, गोड़ जनजाति के जो लोग हैं इन क्षेत्रों में अधिकतर निवास किया करते हैं। तो बेसिक चीज आपने यहां पर यह देखा कि जब आपको किसी क्षेत्र की विशेषताओं के बारे में पूछा जाता है, जब किसी क्षेत्र का वर्णन करने के लिए आपको पूछा जाता है, तो आपको इन्हीं सब बातों का ध्यान रखना है। मतलब आप एक पर्टिकुलर पॉइंट से या एक पर्टिकुलर चीज से किन किन चीजों को आप यहां पर बता सकते हैं। अब सवाल यह है कि सर यदि यही प्रश्न जो है वो टू मार्क्स में आया या दो नंबर में आया तो हम क्या क्या चीजों को लिखेंगे। तो यदि ये क्वेश्चन दो नंबर में आता है तो कुछ नहीं करना है, आपको सिंपल यहां पर आपने बता देना है कि जो आपका केशकाल घाटी है इसे बस्तर का प्रवेश द्वार कहते हैं। देखिए पॉइंट आप लिखते चलिएगा, पहला नंबर, पहला पॉइंट हमने क्या कहा, टू मार्क्स यदि क्वेश्चन आते हैं, है ना। मैं एक काम करता हूं, दूसरा पेज ले लेता हूं।
टू मार्क्स की यदि हमारे पास क्वेश्चन आते हैं तो सिंपल आपने क्या बता देना है, पहला पॉइंट है कि इसे बस्तर का प्रवेश द्वार है, एंट्री गेट ऑफ बस्तर, जो छत्तीसगढ़ के कोंडागांव जिले में, कोंडागांव जिले में, ब्रैकेट में आप चाहे तो डाल सकते हैं, दंडकारण्य क्षेत्र के अंतर्गत स्थित है। यहां पर बारह मोड़ है, यहां पर बारह मोड़ है और यह क्षेत्र जो आपने खनिज है चाहो तो आप उसको लिख दीजिए, या फिर तेलिन माता का जो मंदिर है आप उसको लिख दीजिए, ठीक है। यहाँ पर दोनों में से कोई एक लिख सकते हैं। खनिज के बारे में मतलब आपका जो खनिज है वो बॉक्साइट या मंदिर, तेलिन माता का मंदिर, ये इतना लिख के अपने को फिनिश करना है। दो नंबर के प्रश्न में इतना लिख के आप यहाँ पे खत्म कर दीजिए। चार नंबर का क्वेश्चन आता है तो थोड़ा सा और विस्तार यहाँ पर कर सकते हैं, जैसे कि मैंने बताया कि आप इन दोनों चीजों को बता दीजिए, बस्तर का प्रवेश द्वार है, आप यहां पर बताएं कि यह महानदी, अब चार नंबर के कंटेंट में चल रहे हैं, थोड़ा सा दूसरा कलर अपन एक्स्ट्रा ऐड कर लेते हैं, महानदी और इंद्रावती गोदावरी का जल विभाजक है ना, ये आपने बता दिया। आपने मैपिंग भी यहां पर बना लेनी है साथ में, यहां पर आपने मैपिंग भी कर लेनी है, ठीक है। और इसके अलावा यहां पर आपको बता देना है कि जब इन क्षेत्र में जब हम आते हैं तो यह जो है ये आपका नेशनल हाईवे थर्टी पर स्थित है, जो रायपुर से जगदलपुर को जोड़ता है, या सिंपल आप यहां पर बता देना कांकेर से कोंडा गांव, that's it. क्योंकि दो से तीन पॉइंट बस एक्स्ट्रा अपने यहाँ पे लिखनी होती है और मैपिंग कर दिया, ये चार नंबर के लिए आपका कंटेंट रेडी हो गया। फिर जब हम आठ नंबर के लग जब हम आते हैं तो यहां पर वापस से मैंने बता दिया, इन्हीं चीजों को आप लोगों को लिख लेना है, जितनी चीजें यहां पर हमने बताई, ठीक है, उसको पूरे आठ नंबर में लिखना है। पंद्रह नंबर में जब आएगा तो आप लोगों को बस थोड़ा सा विस्तार को ज्यादा एक्सटेंड करते हुए, जैसे मैंने स्टार्टिंग में यहां पर बताया कि भाई जब हम यहाँ पे स्टार्ट करें, शुरुआत जब यहाँ पे हम कर रहे हैं तो आपको बता रहे हैं कि एक तो मैपिंग आपको बड़ी वाली मैपिंग यहाँ पर बनानी है, एक ही एक्स्ट्रा हो जाएगा। पंद्रह नंबर के क्वेश्चन में एक यहाँ पर पूरी चीजों को आप लिखना है कि छत्तीसगढ़ के ये निचले हिस्से में और दंडकारण्य के अंतर्गत आता है, दंडकारण्य में भी यह उसका ऊपरी हिस्सा यहाँ पर बनाता है, कोंडागांव जिले में स्थित है। फिर आपने नेशनल हाईवे आपने बता दिया, फिर आपने दोनों के बीच जल विभाजक है ये भी आपने बता दिया, फिर आपने यहां पर बता दिया कि जो खनिज जो है वो कौन सा पाया जाता है, चट्टाने कौन सी यहां पर पाई जाती है वो आपने यहां पर बताई। देन यहां पर आपने आ गया तो इस वैली के बारे में आपने बता देना है कि इस वैली में यह जो एन एस थर्टी पर स्थित है ये इनको इनको कनेक्ट करता है। तेलिन माता का, तेलिन सती का मंदिर है जो श्रद्धालु, देखो आपको आठ नंबर में आएगा तो सिंपल ये क्या लिखोगे कि यहां पर तेलिन सती माता का मंदिर है बस। और यदि यही पंद्रह में आता है तो आपको क्या लिखना है, यहां पर तेलिन सती माता का मंदिर है जहां पर गुजरने वाले जो राहगीर होते हैं वहां पर उतरकर माता का दर्शन करते हैं, या यहां पर तेलिन महोत्सव का भी आयोजन किया जाता है। ऐसा आप उन पॉइंट्स को एड ऑन करते चलना, उन चीजों को एक्स्ट्रा लेते चलना जो आठ के लायक उतने इंपॉर्टेंट नहीं होंगे, लेकिन पंद्रह में आपको सेंटेंस पूरा फील करना पड़ेगा।
यहां पर आप बता सकते हैं कि अगेन आठ नंबर करेगा तो सिंपल आप बता दीजिएगा यहां पर पंचवटी और टाटा मारी स्थल है, that's it, इतना लिख दिया आपने। किंतु यदि पंद्रह में आ रहा है तो यहीं पर आपको बताना है कि मोड़ समाप्त होने के बाद, पहले तो आपने बता देना है कि कुल बारह मोड़ हैं और ये मोड़ बहुत ही खतरनाक है। अच्छा, ये भी आप बता सकते हो कि ये मोड़ इतने खतरनाक है कि कई बार इस रास्ते में जाम भी लग जाता है और बाधाएं भी आती है, तो ये मोड़ जो है काफी हाइटेड और बहुत ऊंचाइयों पर स्थित है। फिर आपने बताना है कि मोड़ समाप्ति के बाद यहाँ पर एक सुंदर सा स्थान है जिसे राज्य सरकार द्वारा रखा गया है यात्रियों के विश्राम के लिए, रुकने के लिए, ठहराव के लिए, भोजन पानी के लिए, जिसका नाम रखा गया है पंचवटी। और यह पंचवटी पर ही ऊपर थोड़ा जाने पर हमको टाटा मारी नामक एक छोटा सा स्थान है जहां से हम पूरे इस घाटी का दृश्य देख सकते हैं। हाल ही में यहां पर कैंपिंग और ट्रैकिंग भी शुरू करी गई है। इतना सब आपको पंद्रह में करना है और सिंपल आठ नंबर में तो केवल ये पॉइंट आपने यहां पर लिख देनी है, ठीक है। उसके बाद यहां पर हमको बता देना है कि सिंपल अगर वन में लिखेंगे तो यह जो क्षेत्र है यह साल वनों के लिए भी प्रसिद्ध है। दूसरा, अगर आपको फिर विस्तार करना है तो बताना है कि यहाँ पे जो पाए जाते जंगल काफी सघन होते हैं, जिनमें साल वनों की यहाँ पर प्रधानता है और ये अपनी उच्च किस्म के लकड़ियों के लिए भी जाने जाते हैं। इस घाटी को बहुत सुंदर घाटियों का भी दर्जा दिया गया है। तो ऐसे पॉइंट्स को जो है अपने को स्वयं से एनहेंस करना है, एड ऑन करना है, ये तकनीक, ये तरीका आपको यहां पर आना चाहिए। फिर यहां पर जब हम देखेंगे तो ट्राइब्स के बारे में हम यहां पर बात करेंगे, जनजातियों के बारे में हम बात करेंगे, तो बेसिकली यहां पर हम देख सकेंगे क्योंकि चूंकि ये जो क्षेत्र है ऑलरेडी आपका बस्तर वाला रीजन है और बस्तर वाला रीजन है, इसका मतलब यहां पर गोंड जनजातियों की बहुलता यानी कि उनका जो डोमिनेंस है वहां पर आपको देखने को मिलेगा। तो ये किसी भी क्षेत्र के जंगल, पहाड़ एंड ऑल, इसके बारे में यदि क्वेश्चन पूछा जाए तो ये चीजें बतानी है। इसके अलावा बोल रहा हूं, मतलब इतना सब कुछ करने के अलावा हमको और किन किन चीजों को भी ध्यान देना होगा या लिख सकते हैं, वो भी मैं यहां पर आपको बता देता हूं। अगर वो क्षेत्र वहां पर कुछ विशेष प्रकार की मिट्टी है, सॉइल है, तो आप उसको जरूर लिखें। इसके अलावा आप उस क्षेत्र के जलवायु के बारे में भी आप बता सकते हैं, क्लाइमेट के बारे में भी आप जो है, मतलब लग रहा है कि यस इंपॉर्टेंट है, वहां पे अगर ज्यादा बारिश होती है, जैसे मैकाल का जब आता है तो मैकाल के केस में आपको जलवायु बताना ही पड़ेगा। रीजन is that क्योंकि मैकाल जो है वो एक वृष्टि छाया वाला कार्य करता है, तो वहां पर आपको बताना पड़ेगा। साथ ही साथ आप यह भी कह सकते हैं ये जो क्षेत्र है इसका निचला जो हिस्सा जो कि नारायणपुर वाला जो क्षेत्र पड़ता है इसके नीचे में, वहां पर भी अच्छी खासी बारिश होती है, तो यहाँ पर ठीक ठाक वर्षा वाला क्षेत्र है, चाहे तो आप उसको लिख सकते हैं। क्लाइमेट के अलावा मिट्टी हो गया, मिट्टी, जलवायु, इसके अलावा आप खनिज तो ऑलरेडी आपने बता दिया है। इसके अलावा आप कृषि वाला क्षेत्र या कृषि वाला पॉइंट भी यहां पर आप डाल सकते हैं। हालांकि पर्वत पहाड़ों में कृषि का उतना इंपॉर्टेंस या योगदान नहीं होता, फिर भी यदि आपके पास ऐसा कुछ है तो डेफिनेटली आप एग्रीकल्चर वाली चीजें यहां पर डाल सकते हैं। इसके अलावा यदि आपको ऐसा लगता है तो कोई प्रसंस्करण केंद्र कुछ होगा, क्योंकि समटाइम्स कहीं ना कहीं आपको इस प्रकार के प्रोसेसिंग यूनिट, प्रसंस्करण केंद्र हो गया या अनुसंधान केंद्र हो गया, रिसर्च सेंटर हो गया, अनुसंधान केंद्र हो गया, ठीक है, या फिर और कोई सभी आपको संस्था, किसी भी इंस्टीट्यूशनल से संबंधित चीजें, कोई सा भी यदि इंस्टीट्यूशन वहां पर है तो भी आप डेफिनेटली वहां पे आप उसको डाल सकते हैं। इसके अलावा अगर वो क्षेत्र ऊर्जा और उद्योगों के लिए है, यानी कि आपका क्षेत्र किसी खास जो है केवल उसी को लिखना है, जबरदस्ती के आंसर आपने आंसर एड ऑन नहीं करनी है। भाई वो क्षेत्र अगर ऊर्जा के लिए नहीं है तो आपको नहीं लिखना है, अगर है तो आपको लिखना है। जैसे नगर नार से संबंधित आए तो डेफिनेटली आप जाइए, बस्तर से संबंधित आए तो भी आप नगर नार के बारे में वहां पर लिख सकते हैं। राजनांदगांव से है तो ऊर्जा के संदर्भ में भी जो हाल ही में टाटा के द्वारा यहाँ पर सोलर बैटरी प्लांट जो स्टार्ट किया गया आप उसको डाल सकते हैं। तो जो है केवल उन्हीं को आपको लिखना है। इसके अलावा आप इंडस्ट्री आप डाल सकते हैं, उद्योग आप डाल सकते हैं, इंडस्ट्री अगर कुछ उद्योग है, जैसे आप कोंडा गांव विशेष रूप से यदि आपसे पूछा जाता सिर्फ कोंडा गांव के बारे में, चूंकि यहां पर आपको केशकाल के बारे में पूछा गया तो ऐसा नहीं कि आपको कोंडा गांव डाल देना है या शिल्प विल्प डाल, नहीं, आप जो है सिर्फ कोंडा गांव के बारे में पूछा जाता है या कोंडा गांव जिला के बारे में पूछा जाता तब इन सब चीजों के अलावा आप उसको लिखते। कोंडा गांव के संदर्भ में यदि उद्योग की बात कर रहा है तो आपको यहां पर मक्का आधारित, जैसे कवर्धा में गन्ना आधारित है, वैसे यहां पर मक्का आधारित जो आपका एथेनॉल प्लांट है वो आपने लिखना था, बट यहां पर ना लिखें क्योंकि ये केशकाल के बारे में, केशकाल और कोंडा गांव दूर दूर हैं, भले केशकाल कोंडा गांव जिले में है, लेकिन आपको कोंडा गांव के बारे में नहीं पूछ रहा है, आपको केशकाल के बारे में। सो सिर्फ अगर कोंडा गांव पूछता तो डेफिनेटली आप उन चीजों को भी वहां पर डाल सकते थे। उद्योग के अलावा अगर यहां पर आप देखना चाहें तो कुछ ऐसी लोक शिल्प या लोक परंपरा, लोक शिल्प या कोई लोक परंपरा के लिए यदि ये प्रसिद्ध है ये स्थान, ये जगह, तो डेफिनेटली, या इनका कोई सांस्कृतिक महत्व है, जैसे गड़िया पहाड़ का आता है, याद रखना, ठीक है, कांकेर स्थित अगर गड़िया पहाड़ के बारे में आपसे पूछा जाता है तो डेफिनेटली आप गड़िया महोत्सव को भी वहां पर क्या करेंगे, एड ऑन करेंगे, उसके बारे में दो चार लाइनें आप वहां पर लिखेंगे। दलहा पहाड़ से संबंधित अगर क्वेश्चन आता है, है ना, जो जांजगीर में स्थित, तो वहां से भी संबंधित चीजें आप वहां पर डालेंगे कि हर वर्ष यहाँ पर जो मेला लगता है, ठीक। तो वो दो चार जो चीजें आपको रहेंगी अलग अलग स्थानों पर अलग अलग आपको वहां पर देखने को मिलेगा, है ना, अलग अलग स्थानों पे अलग अलग चीजों पे अलग अलग जगहों, मदकू द्वीप से संबंधित क्वेश्चन पूछा जाता है तो कब कब क्या क्या मेला लगता है, किन धर्म से संबंधित है, जैसे मदकू में ईसाई यानी कि क्रिश्चियंस और हिंदू दोनों की मान्यता वहां पर आपको देखने को मिलेगी, राइट। डोंगरगढ़ आप वहां पर चले जाएंगे तो वहां पर हिंदू भी है, वहां पर बौद्ध भी है, वहां पर जैन भी है, और वहां पर आपका जो क्या बोलते हैं, मतलब तीनों धर्मों को वहां पर समागम आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, राइट। तो इस प्रकार से चीजें जो हैं ये आप कर सकते हैं। डोंगरगढ़ इनफैक्ट आपका लाइक सिख लोगों का भी एक केंद्र वहां पर आपको देखने को मिलता है, तो तीनों चारों धर्मों का एक यूनिटी, एक एकता वहां पर आपको देखने को मिलेगी। तो इस प्रकार से आपको ध्यान देना है कि जिस जगह के बारे में पूछा जा रहा है बड़े प्रश्नों में इन सब चीजों को करना है, छोटे क्वेश्चन में नहीं करना, मैंने पहले से बता दिया है। छोटे प्रश्नों के लिए क्या-क्या चीजें आपके पास होनी चाहिए, छोटे क्वेश्चंस आ रहे हैं तो किन-किन चीजों को ध्यान देना है, किन-किन चीजों पर आपको फोकस करना है, वो आप जरूर देखिएगा। बड़े प्रश्नों पर ही इन सब चीजों को लेते हुए चलना है, छोटे क्वेश्चंस में इन चीजों को आपको नहीं करना होगा। Got it? चलिए, तो मेरे ख्याल से जितना मैंने यहां पर बताया आप सभी को ये चीजें समझ आई होंगी। आप मेरे द्वारा दी गई इस जानकारी से संतुष्ट होंगे। आप किस और टॉपिक पर वीडियो लाना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, आप कमेंट करके आप जरूर बताएं। और जाते जाते मेरा एक प्रश्न जिसका आंसर आप सभी को यहां पर देना है, हमने विंता घाटी का जिक्र किया था, आपको कमेंट करके बताना है यह जो विंता घाटी है ये किस एक नाम से जानी जाती है, छत्तीसगढ़ की या बस्तर की, इससे किसी चीज से तुलना करी जाती है, कंपेयर किया, कंपेयर किया जाता है। आप मुझे कमेंट करके बताना और यह भी बताना कि यह किस जिले में स्थित है। तो आप बने रहे हमारे साथ Competition Community के साथ, मिलेंगे हम बहुत जल्द। थैंक यू सो मच, जय हिंद।